Hey everyone, welcome back to my channel Biopost. तो आज हम देखेंगे In Detail about Monohybrid Cross और आज हम ये भी देखेंगे कि मेंडल ने Monohybrid Cross से कैसे दो लॉ पुट फॉरवर्ड किए थे। वो जो दो लॉ थे, लॉ ऑफ डोमिनेंस और law of segregation of gametes. तो पहले हम थोड़ा बेसिक जान लेते हैं, उसके बाद हम In Detail Monohybrid Cross Mendel ने कैसे परफॉर्म किया था वो प्रोसीजर देख लेंगे। तो बेसिकली जो पी प्लांट मेंडल ने लिया था एज his experimental subject, वो पी प्लांट बेसिकली डिप्लॉयड था, मतलब है डिप्लॉयड है। और जो डिप्लॉयड मतलब, अब डिप्लॉयड मतलब क्या, तो diploid is nothing but an individual which contain two sets of chromosome. एक ऐसा इंडिविजुअल जिसमें दो सेट्स ऑफ क्रोमोसोम रहेंगे, उस इंडिविजुअल को हम क्या कहेंगे, डिप्लॉयड। तो पी, पी प्लांट जो होता है वो डिप्लॉयड होता है और पी प्लांट में टोटल 14 क्रोमोसोम्स रहते हैं। कितने क्रोमोसोम? 14। अब 14 क्रोमोसोम्स मतलब कितने पेयर हो गए? 14 क्रोमोसोम मतलब 7 pairs of chromosome, 7 pairs of chromosome. तो हम क्या करेंगे, इस 7 पेयर ऑफ क्रोमोसोम में से एक पेयर हम लेंगे। कंसिडर कीजिए कि हमने ये एक पेयर लिया क्रोमोसोम का, और ये पेयर कैसा है क्रोमोसोम का, ये पेयर कैसा है, होमोलॉगस क्रोमोसोम। ये दोनों क्रोमोसोम कैसे है, होमोलॉगस क्रोमोसोम। अब एक हम जीन लेंगे, कंसिडर कीजिए जीन एक्स। अब ये जीन एक्स क्या कर रहा है, जीन एक्स एक कैरेक्टर को डिफाइन कर रहा है। अब उस कैरेक्टर, अब ये कौन से कैरेक्टर को डिफाइन कर रहा है, तो बेसिकली ये जीन एक्स डिफाइन कर रहा है सीड शेप को, सीड शेप को। अब ये जीन्स होमोलॉगस क्रोमोसोम पे कहीं पे तो प्रेजेंट होगा, कुछ स्पेसिफिक पोजीशन होगा। तो हम इस जीन एक्स का स्पेसिफिक पोजीशन कंसिडर कीजिए यहाँ पे होमोलॉगस क्रोमोसोम पे, यहाँ पे एक्स जीन का। अब जो सीड शेप है, जो वो सीड शेप दो अलग ऑल्टरनेट फॉर्म्स में प्रेजेंट हो गए। सीड शेप राउंड भी हो सकता है, रिंकल भी हो सकता है। सीड शेप राउंड भी हो सकता है और रिंकल भी हो सकता है। अब जो राउंड है उसे कैसे रिप्रेजेंट करें, तो उसे रिप्रेजेंट किया जाता है बाय कैपिटल आर, और जो रिंकल है उसे कैसे रिप्रेजेंट करें, तो उसे रिप्रेजेंट करते हैं बाय स्मॉल are. तो ये दोनों जो प्रेजेंट है, ये these are nothing but the alleles, these are nothing but the alleles. अब अलील्स कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, अलील्स प्रेजेंट होते हैं क्रोमोसोम पे। और अलील्स क्या है, alleles are nothing but the alternate form of a gene. अब ये जो होमोलॉगस क्रोमोसोम है, इस होमोलॉगस क्रोमोसोम पे कंसिडर कीजिए कि हम इसे नंबरिंग देते थे, ये फर्स्ट क्रोमोसोम है और ये सेकेंड क्रोमोसोम है। तो फर्स्ट क्रोमोसोम पे कैपिटल आर या फिर स्मॉल are, इन दोनों में से कोई भी एक अलील प्रेजेंट हो सकती है। सेकेंड क्रोमोसोम पर भी, भी वैसे ही कैपिटल आर या फिर स्मॉल are, दोनों में से कोई भी एक अलील प्रेजेंट होती है। यहाँ पे ध्यान में रखना कि एक क्रोमोसोम पे एक ही अलील प्रेजेंट होती है किसी भी एक जीन की, ये बात ध्यान में रखना। जैसे कि यहाँ पे हमने एग्जांपल लिया जीन एक्स का, तो जीन एक्स जो है जो कैरेक्टराइज कंट्रीब्यूट कर रहा है किस कैरेक्टर को, सीड शेप को, तो जीन एक्स जो फर्स्ट क्रोमोसोम पे प्रेजेंट है उस पे एक ही अलील प्रेजेंट है, या फिर कैपिटल आर हो सकती है या फिर स्मॉल are हो सकती है। तो ये ये बात ध्यान में रखना कि किसी भी एक क्रोमोसोम पे किसी भी एक जीन का एक ही अलील प्रेजेंट हो सकता है। अब जो दूसरे कंसेप्ट दो वर्ड टर्म्स है, एक है होमोजाइगस और दूसरा है हेट्रोजाइगस। ये कंडीशंस दो ये दो कंडीशंस क्या डिस्क्राइब करती है? तो बेसिकली अगर क्रोमोसोम वन पे कैपिटल आर है और क्रोमोसोम टू पे कैपिटल आर है तो दोनों पे सेम सेम है, तो इसलिए इस कंडीशन को हम क्या कहेंगे, होमोजाइगस कंडीशन। या फिर क्रोमोसोम वन वन पे स्मॉल are है और क्रोमोसोम टू पे भी स्मॉल are है, इस कंडीशन को क्या कहेंगे हम, होमोजाइगस। क्यों? तो दोनों क्रोमोसोम पे सिमिलर अलील्स प्रेजेंट है। अगर क्रोमोसोम फर्स्ट पे कैपिटल आर प्रेजेंट है और क्रोमोसोम सेकंड पे स्मॉल are present है, इस कंडीशन को क्या कहेंगे हम, हेट्रोजाइगस। क्यों? क्योंकि दोनों क्रोमोसोम पे डिसिमिलर अलील्स प्रेजेंट है, इसलिए हम इसे क्या, इस कंडीशन को क्या कहेंगे, हेट्रोजाइगस कंडीशन। तो आपको समझ में आ गया होगा बेसिक्स की जीन क्या होता है, अलील्स क्या होती है, उसके बाद होमोजाइगस कंडीशन और हेट्रोजाइगस कंडीशन क्या होता है। इसके बाद हम देखेंगे अब मेंडल ने Monohybrid Cross कैसे परफॉर्म किया था। तो मेंडल ने क्या किया, तो मेंडल ने पहले होमोजाइगस राउंड सीड्स लिए और होमोजाइगस रिंकल सीड्स लिए। अब होमोजाइगस राउंड सीड्स कैसे हमने देखा था कि जो अलील्स है राउंड सीड के लिए वो कैसे है, कैपिटल आर कैपिटल आर, और कैपिटल आर कैपिटल आर दो अली दो बार अलील्स क्यों है, क्योंकि पी प्लांट कैसा है, डिप्लॉयड है। अब डिप्लॉयड में seven pairs of chromosome pea plant में होते हैं, इसीलिए यहाँ पे कैपिटल आर और कैपिटल आर दो अले, दो अलील्स प्रेजेंट है। इसके बाद होमोजाइगस रिंकल सीड्स कैसे रिप्रेजेंट किया है, by small R small R. और ये जो दोनों कंडीशंस है, ये कंडीशंस कैसे है, parental generation, these are nothing but the parental generations. अब क्या होता है, गैमेट फॉर्मेशन होता है। अब जैसे हमें पता है जो गैमेट्स होते हैं वो कैसे होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं। और हैप्लॉइड मतलब क्या, हैप्लॉइड मतलब ऐसा इंडिविजुअल जिसमें वन सेट ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम।
तो ये जो दो अलील्स हैं जो डिप्लॉयड कंडीशंस में थे, तो वो ये दोनों अलील सेपरेट हो जाएंगे और एक गैमेट में एक ही अलील आएगा। अब जैसे आर और आर है, ये डिप्लॉयड कंडीशन हो गई। अब गैमेट फॉर्मेशन हो गया, ये गैमेट्स फॉर्म हुए दो। अब एक अलील एक गैमेट में जाएगी, एक अलील एक गैमेट में जाएगी। सो, यहाँ पे मेंडल ने जो लॉ था, law of segregation of gamete, वो पुट फॉरवर्ड किया था कि एक अलील एक ही गैमेट में जाएगी। तो ये था law of segregation of gamete. अब ये जो गैमेट्स फॉर्म हुए, कैपिटल आर और स्मॉल are, दो अलील्स फॉर्म होंगे, सॉरी दो गैमेट्स फॉर्म होंगे जिसमें एक ही अलील प्रेजेंट होगा, एक हो एक गैमेट में होगा कैपिटल आर और दूसरे गैमेट में होगा स्मॉल are. अब ये जो दो अलील्स हैं ये फ्यूज़ हो जाएंगे और फ्यूज़ मतलब अलील्स फ्यूज़ हो जाएंगे क्योंकि गैमेट्स फ्यूज़ होंगे। अब गैमेट फ्यूज़ होने के बाद अलील्स भी फ्यूज़ हो जाएंगे। उसके बाद जाइगोट फॉर्म होगा और जाइगोट कैसा होता है, डिप्लॉयड। उसके बाद जो पेरेंटल जनरेशन है इसके ऑफस्प्रिंग बनेंगे। अब मेंडल ने देखा जो ऑफस्प्रिंग बने वो सारे के सारे कैसे थे, वो सारे के सारे राउंड सीड्स थे। अब राउंड सीड मेंडल को अब कंफ्यूजन हुआ क्योंकि उन्हों, उन्होंने क्या किया था, होमोजाइगस राउंड सीड्स और होमोजाइगस रिंकल सीड उन दोनों का कॉम्बिनेशन किया था और आर कैपिटल आर और स्मॉल are दोनों अलील्स प्रेजेंट है। उन्हें ये कंफ्यूजन हुआ कि दोनों अलील्स प्रेजेंट है, राउंड सीड्स के भी और रिंकल सीड्स के भी, लेकिन जो ऑफस्प्रिंग थे पेरेंटल जनरेशन के जो ऑफस्प्रिंग थे उनमें राउंड सीड्स ही क्यों ऑब्जर्व हुए। तो उन्होंने सेकेंड लॉ डिस्क्राइब किया जो था लॉ ऑफ डोमिनेंस। उन्होंने उसमें बताया कि जो एक अलील प्रेजेंट होता है, जो भी एक कैरेक्टर होगा वो डोमिनेंट होगा। जैसे कि यहाँ पे राउंड सीड्स जो है वो डोमिनेंट है और जो अदर कैरेक्टर हो जा होगा जैसे कि व्रिंकल सीड्स वो कैसा होगा, वो होगा रेसेसिव। तो ये जो डोमिनेंट कैरेक्टर है वो क्या करेगा, इस रेसेसिव कैरेक्टर को सप्रेस करेगा, उसके कैरेक्टर को सप्रेस करेगा या फिर मास्क करेगा। ऐसे कैरेक्टर को हम क्या कहते हैं, डोमिनेंट कैरेक्टर। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो डोमिनेंट कैरेक्टर था उसने रेसेसिव कैरेक्टर को सप्रेस किया, उसके अ, जो एक्सप्रेशन था उसे मास्क किया, उसे सप्रेस किया और खुद का एक्सप्रेशन करवाया। इसीलिए जो ऑफस्प्रिंग फॉर्म हुए और ये ऑफस्प्रिंग को हम क्या कहते हैं, फर्स्ट फिलियल जनरेशन या फिर एफ वन जनरेशन। तो एफ वन जनरेशन में हमें सारे राउंड सीड्स मिले, क्यों? क्योंकि आर जो राउंड सीड्स थे वो डोमिनेंट थे over the wrinkle seeds.
तो इसलिए हेट्रोजाइगस अगर कंडीशन रही तो हेट्रोजाइगस कंडीशन में जो डोमिनेंट होगा वही एक्सप्रेस होगा और जो रेसेसिव होगा उसके कैरेक् उसका क्या जो कैरेक्टर होगा वो सप्रेस हो जाएगा। इसलिए एफ वन जनरेशन में जो रिंकल सीड्स थे उसका एक्सप्रेशन नहीं हुआ, क्योंकि डोमिनेंट जो राउंड सीड्स थे वो राउंड सीड्स ने रिंकल सीड्स के एक्सप्रेशन को सप्रेस कर दिया। अब इसके बाद मेंडल ने क्या किया, फिर से गैमेट्स फॉर्म हुए। अब गैमेट्स कैसे होते हैं, हैप्लॉइड। फिर से यहाँ पे दो अलील्स थे, ये दोनों अलील्स कैसे हो जाएंगे, सेपरेट हो जाएंगे। अब सेपरेट होने के बाद मेंडल ने क्या किया, सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया इन दोनों अलील्स में। अब क्रॉस फर्टिलाइजेशन और सेल्फ फर्टिलाइजेशन पे मैंने एक अलग वीडियो बना रखी है रिगार्डिंग the genetic terminologies, और ओवरव्यू ऑफ Monohybrid Cross में भी मैंने बताया सेल्फ फर्टिलाइजेशन और क्रॉस फर्टिलाइजेशन क्या होता है। तो अगर आपको नहीं पता तो वो आप वीडियो आप देख लीजिए। तो यहाँ पे गैमेट्स फॉर्म होने के बाद मेंडल ने सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया। अब सेल्फ फर्टिलाइजेशन करना करवाने के बाद उनको एफ टू जनरेशन में, मतलब एफ वन जनरेशन के जो ऑफस्प्रिंग होंगे उसे हम कहेंगे सेकेंड फिलियल जनरेशन या फिर एफ टू जनरेशन। तो उन्हें क्या तो उन्हें क्या ऑफस्प्रिंग मिले, तो उन्हें राउंड और रिंकल दोनों ऑफस्प्रिंग मिले। अब कैसे मिले एक बार हम जान लेते हैं। तो बेसिकली एफ वन जनरेशन में जो ऑफस्प्रिंग बना था वो कैसा था, आर, कैपिटल आर और small R, round and wrinkle. अब गैमेट्स फॉर्म हुए, गैमेट्स में आर और आर सेपरेट हो गए, दोनों अलील सेपरेट हो गए। तो इनमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया मेंडल ने, इनमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया। तो यहाँ पे आर, कैपिटल आर और स्मॉल are, और यहाँ पे कैपिटल आर और small R, capital R capital R capital R capital R बनेगा, capital R small R capital R small R बनेगा, capital R small R capital R small R, यहाँ पे small R small R small R small R, तो ऐसे कॉम्बिनेशंस बनेंगे। अब ये दोनों तो होमोजाइगस कंडीशन में है, मतलब ये राउंड ही होगा। यहाँ पे हेट्रोजाइगस कंडीशन है, लेकिन जो राउंड सीड्स है वो कैसा है, dominant over the wrinkle seeds. यहाँ पे यहाँ पे फिर क्या फॉर्म हो गए, राउंड सीड्स फॉर्म होंगे। यहाँ पे भी हेट्रोजाइगस कंडीशन है, लेकिन क्या राउंड सीड्स डोमिनेंट है ओवर the wrinkle seeds, तो यहाँ पे भी राउंड सीड्स फॉर्म होंगे। अब यहाँ पे तो दोनों होमोजाइगस कंडीशन है, तो यहाँ पे कैसे फॉर्म होंगे, रिंकल सीड्स। अब यहाँ से हम रेशो निकाल सकते हैं। अगर हमने आंखों देखी, मतलब अगर हमने कोई भी सीड लिया और उसे देखा, अगर वो राउंड रहा तो हम उसे राउंड कहेंगे, अगर वो रिंकल रहा तो हम उसे रिंकल कहेंगे। अगर हमने आंखों से देखा, ऐसे कैरेक्टर को हम क्या कह सकते हैं, फिनोटाइप। तो यहाँ पे फिनोटाइप रेशो क्या हो सकता है, अगर हमने बस आंखों से देखा तो, तो राउंड राउंड राउंड, तो तीन राउंड और एक रिंकल, तो रेशो क्या हो गया थ्री इज टू वन। लेकिन अगर हमने जीनोटाइप देखा, अलील्स देखे कि वो सीड्स के अलील्स कैसे, ऐसे ऐसे कैरेक्टर को हम अगर ऐसा रेशो हमें जानना पड़ेगा, ऐसे रेशो को हम क्या कहेंगे, जीनोटाइप। अगर हमने अलील्स को देखा तो, तो जैसे यहाँ पे आर आर एक ही है, so one is to heterozygous condition कितने हैं, जिसमें capital R small R capital R small R, ऐसे कितने हैं दो, so one is to two is to one, क्योंकि यहाँ पे रिंकल कैसा है, एक ही है। तो यहाँ पे फिनोटाइप रेशो क्या होगा, जैसे हम आंखों देखी कह सकते हैं, फिजिकल अपीयरेंस, तो that will be three is to one और genotypic ratio will be one is to two is to one. तो I hope आपको फिनोटाइप और जीनोटाइप में भी डिफरेंस समझ में आएगा, उनका रेशो भी समझ में आएगा कि Monohybrid Cross में जो जो फिनोटाइप रेशो होता है वो होता है थ्री इज टू वन और जीनोटाइप रेशो वो होता है one is to two is to one. अब इसके बाद यहाँ पर भी वही है कि उन्हें रेशो मिला थ्री इज टू वन और जो कि था फिनोटिपिक रेशो। अब मेंडल ने एफ थ्री जनरेशन भी निकाला था। अब एफ थ्री जनरेशन में उन्होंने फिर से वही किया। अब जैसे कि यहाँ पे आर आर है, फिर से गैमेट्स फॉर्म हुए, आर आर सेपरेट हो जाएंगे, the alleles, both the alleles separate होने के बाद उन्होंने फिर से सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया इन दोनों में। अगर इन दोनों में सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया तो हमें क्या मिलेगा, राउंड सीड्स ही मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे हेट्रोजाइगस कंडीशन तो है नहीं, होमोजाइगस कंडीशन है, तो सारे सीड्स कैसे मिलेंगे हमें, राउंड ही मिलेंगे। अब ये जो कंडीशन है कैपिटल आर और स्मॉल are, ये कैसे हेट्रोजाइगस। अब ये अगर फिर से या इन दोनों में गैमेट्स फॉर्म हुए और बाद में सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया तो फिर से हमें क्या मिलेगा, वही रेशो मिलेगा थ्री इज टू वन। अभी हमने एफ, एफ वन जनरेशन के जो थे capital R small R offspring, उसमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया, ये कंडीशन भी सेम ही है, तो हमें फिर से वही रेशो मिलेगा थ्री इज टू वन। ये कंडीशन भी वही है, फिर से हमें वही रेशो मिलेगा थ्री इज टू वन। और जो लास्ट है व्रिंकल सीड, ये कैसा है, होमोजाइगस कंडीशन। अब होमोजाइगस होने के बाद हमें वही ऑफस्प्रिंग मिलेगा जो कि है व्रिंकल सीड्स। तो एवरी जनरेशन में उन्हें वही वैसे ही ऑब्जर्वेशंस मिले थे। सो I hope आपको समझ में आ होगा कि Monohybrid Cross होता क्या है और कैसे परफॉर्म करते हैं। तो एक बार हम ओवरलुक कर लेते हैं Monohybrid Cross का। तो Monohybrid Cross में मेंडल ने क्या किया था, पहले होमोजाइगस राउंड सीड्स लिए, होमोजाइगस रेसेसिव सीड्स लिए, इन दोनों का क्रॉस करवाया, ये कैसे थे? पेरेंटल जनरेशन। इन दोनों में क्रॉस करवाया, उन्हें क्या मिला? कैपिटल आर स्मॉल आर। अब कैपिटल आर स्मॉल आर, लेकिन ये सारे एफ वन जनरेशन में कैसे थे? राउंड। एफ वन जनरेशन में कैसे थे? राउंड। क्यों? क्योंकि जो राउंड सीड्स था वो डोमिनेंट था ओवर द व्रिंकल सीड्स। अब उन्होंने सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाया। सेल्फ फर्टिलाइजेशन करने के बाद उन्हें एफ टू जनरेशन में क्या रेशो मिला? Three is to one phenotypic ratio. और जीनोटिपिक रेशो क्या मिला? One is to two is to one F two generation में। एफ थ्री जनरेशन इतना ध्यान में नहीं रखना चाहिए, वही रिजल्ट्स आते हैं, बस एफ टू जनरेशन तक आपको ध्यान में रखना है कि क्या-क्या होता है। और गैमेट जो होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं और एक क्रोमोसोम पे एक ही अलील होता है किसी भी एक जीन का। तो ये सब, ये बातें आपको ध्यान में रखनी। सो आई होप आपको Monohybrid Cross समझ में आ गया होगा कि कैसे परफॉर्म किया जाता है और मेंडल ने कैसे परफॉर्म किया था, उस पर से उन्होंने कैसे law of segregation of gamete और law of dominance put forward किए थे ये दोनों लॉ। तो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन गैमेट में क्या होता है? Law of segregation of gamete में होता है कि जो दो अलील्स प्रेजेंट होते हैं वो अलील जब गैमेट्स फॉर्म होते हैं तो एक ही अलील एक गैमेट में प्रेजेंट होता है। That is nothing but the law of segregation of gamete. और लॉ ऑफ डोमिनेंस ऐसा कैरेक्टर जो रेसेसिव कैरेक्टर के एक्सप्रेशन को सप्रेस करे, मास्क करे, ऐसे कैरेक्टर को हम क्या कहते हैं? डोमिनेंट। सो ये था law of dominance. So I hope आपको Monohybrid Cross समझ में आ गया होगा। So thank you.